सब्सक्राइब कीजिए techno vikrant Channel को और बेल आइकन बजाइए, ऑल कीजिए लेटेस्ट अपडेट वीडियो देखने के लिए। Hello Dosto, techno vikrant में आप सभी का स्वागत है। फाइनली realme 7 Pro के अंदर realme UI 2.0 का C.30 का अपडेट जो है रोलिंग आउट होना स्टार्ट हो चुका है। और इस अपडेट को करने के बाद क्या कुछ नए चेंजेस देखने को मिलता है, कौन से बग्स फिक्स हुए हैं, क्या है इसका अपडेट लॉग, साथ ही realme UI 3.0 का स्टेबल अपडेट कब तक देखने को मिलेगा, सभी कुछ बताने वाला हूं दोस्तों, पूरा वीडियो देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं realme 7 Pro का मॉडल नंबर RMX2170 है और इस नए अपडेट का जो वर्जन है C.30 है और ये ऑफिशियल वर्जन है दोस्तों, I mean stable update है। और इस अपडेट का जो साइज है 327 MB का है और इसका रोल आउट डेट जो है 21 अप्रैल 2022 है। तो ये रहा इसका बेसिक सॉफ्टवेयर इंटरफेस। और अब बात की जाए इसके अपडेट लॉग की, तो यहाँ पर अपडेट लॉग में सबसे पहले चेंज की बात करें तो सिक्योरिटी के अंदर मार्च और अप्रैल का इंटीग्रेट I mean April fifth 2022 के साथ करेंट मंथ का latest enhance Android security patch देखने को मिलता है इस अपडेट के साथ। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो सिस्टम के अंदर यहाँ पर सिस्टम में जो भी छोटे मोटे नॉन इशू थे, बग्स वगैरह देखने को मिलता था, उसको यहाँ पर फिक्स करके पूरे के पूरे सिस्टम परफॉर्मेंस और उसके ओवरऑल सिस्टम स्टेबिलिटी को ऑप्टिमाइज एंड इम्प्रूव किया है, जिससे कि और भी बेटर एक्सपीरियंस देखने को मिलता है इस अपडेट के साथ। साथ ही यहाँ पर अगर आप प्ले स्टोर से कोई सा भी ऐप्स वगैरह डाउनलोड करते थे तो उस टाइम पर होम स्क्रीन में एंड्रॉयड का जो लोगो रहता है उस टाइप से आइकन देखने को मिल जाता था, तो उसको इस अपडेट के थ्रू फिक्स कर दिया है, जिससे कि अगर आप अभी प्ले स्टोर से कोई सा भी ऐप्स डाउनलोड करते हैं तो आपको उसी ऐप्स का आइकन देखने को मिलता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो ऐप्स के अंदर अगर दोस्तों आप कॉन्टेक्ट ऐप्स से कोई सा भी कॉन्टेक्ट वगैरह को सर्च करते हैं तो वो प्रॉपरली रिस्पांस नहीं कर पाता था, सर्च करने के बाद भी उस नेम से कोई सा भी कॉन्टेक्ट दिखाई नहीं देता था, तो उसको इस अपडेट के थ्रू फिक्स कर दिया है, जिससे कि अगर आप अभी कोई सा भी कॉन्टेक्ट वगैरह सर्च करते हैं तो आपको काफी क्विक रिस्पांस के साथ कॉन्टेक्ट देखने को मिल जाता है।
एंड गाइस बात की जाए इस अपडेट के बाद इसके बैटरी परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं इसका जो बैटरी परफॉर्मेंस है वो स्लाइटली अपग्रेड देखने को मिलता है। जो बैटरी ड्रेनिंग का प्रॉब्लम होता था उसको यहाँ पर रिड्यूस करके बैटरी परफॉर्मेंस, बैटरी यूजेस को ऑप्टिमाइज करके इम्प्रूव कर दिया है, जिससे कि आपको थोड़ा improve battery backup, battery usage देखने को मिलता है इस अपडेट के साथ। एंड गाइस बात की जाए इस अपडेट के बाद गेम स्पेस के अंदर 4D vibration and voice changer features की, तो यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं आपको कोई सा भी 4D vibration and voice changer features देखने को नहीं मिलता है, आपको ओल्ड वाला ही गेम स्पेस देखने को मिलता है। बट यहाँ पर जो गेम का परफॉर्मेंस है वो पहले से बेटर देखने को मिलता है। जो लेगिंग इशू और फ्रेम ड्रॉप इशू देखने को मिलता था उसको यहाँ पर रिड्यूस करके गेम के परफॉर्मेंस को थोड़ा बूस्ट कर दिया है, जिससे कि अगर आप अभी गेम प्ले करते हैं तो आपको थोड़ा बेटर परफॉर्मेंस और स्टेबल परफॉर्मेंस देखने को मिलता है इस अपडेट के साथ। एंड गाइस बात की जाए Realme 7 Pro में realme UI 3.0 का स्टेबल अपडेट कब तक देखने को मिलेगा, तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि Realme GT और Realme X7 Max, GT Neo 2 इन सभी डिवाइसेस को जो टाइमलाइन के अनुसार रोल आउट हुआ था उसी टाइमलाइन के अनुसार बाकी डिवाइसेस को भी देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि Realme 7 Pro को अप्रैल के मंथ में बीटा अपडेट देखने को मिला है। उससे 15 से 20 दिनों के बाद जो है आपको स्टेबल अपडेट देखने को मिलेगा। आई I mean mean, इस मंथ के एंड में या फिर मई मिड तक Realme 7 Pro को realme UI 3.0 का स्टेबल अपडेट जो है देखने को मिल जाएगा। तो ये रहा Realme 7 Pro का full update log, change log. दोस्तों ये अपडेट आपको मिला है कि नहीं मिला है मुझे कमेंट करके जरूर बताना। तो इतना ही था दोस्तों इस वीडियो में। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care दोस्तों।